नमस्कार किसान साथियों, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे बहुत ही शानदार तरीके से आलू की खेती की गई है। तो आज हम लोग आपको आलू की खेती की जानकारी देंगे और यहाँ के जो किसान हैं उनसे भी बातचीत करेंगे। तो नमस्कार सर। सर सर आप खेती कितने समय से कर रहे हैं?
नमस्कार। खेती तो हम उन्नीस सौ सत्तर में बी ए किए, उसी समय से खेती शुरू कर दी।
अच्छा, आप ग्रेजुएट हैं।
जहाँ
अच्छा, उन्नीस सौ सत्तर में ही आप ग्रेजुएट हुए थे।
हाँ, ग्रेजुएट कर गए थे।
अच्छा, मतलब आप पढ़े लिखे किसान हैं पुराने समय के।
हाँ हाँ, उसी समय से हम खेती में आ गए। नौकरी वोकरी भाई में अकेले थे, नौकरी में हम नहीं गए, खेती में अपना आ गए।
अच्छा, उस अच्छा जी जी जी। अच्छा, उसी समय खेती में आ गए, क्या कारण था आपको खेती में से जुड़ने के पीछे?
माने कोई आदमी नहीं था घर में, भाई में हम अकेला है, इसलिए हम नौकरी पर जाएंगे तो हमारा खेती ख़त्म हो जाएगा सब।
अच्छा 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 अच्छा, मतलब आप खेती से शुरू से जुड़े हुए थे।
हाँ, शुरू से जुड़े हुए,
अच्छा, आप मतलब कितने एकड़ में खेती करते हैं टोटल आप?
लगभग दस एकड़।
दस एकड़ में खेती करते हैं।
हाँ,
मतलब खेती के प्रति आपका शुरू से रुझान था, नौकरी का तैयारी ही आप नहीं किए?
शुरू से रुझान था। हाँ, ना तैयारी नहीं की, इसलिए कि माँ बाबूजी जाने ही नहीं दिए नौकरी में, खेती कौन करेगा।
अच्छा अच्छा, कि बिल्कुल, जिस उन्नीस सौ सत्तर जिस वक्त आप ग्रेजुएट किए, नौकरी चाहते तो आसानी से लग जाता है।
हाँ, फ्री से मिल रहा था। गांव में डी ओ थे हमारे, वो कह रहे थे कि आ जाओ, हम कहे कि नहीं जाएंगे।
अच्छा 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 अच्छा
माँ बाबू लोग जाने नहीं दिया लोग हमको, तो हम खेती में अपना रह गए।
जी जी
अभी तीन गो ट्रैक्टर है दरवाजे पर, अपना लड़का सब अब सियान हो गया।
जी जी। अच्छा अच्छा, बिल्कुल, आप नौकरी में नहीं करके भी आप एक सक्सेसफुल किसान हैं, क्योंकि सभी लोग आपके बारे में बताएं कि एक सक्सेसफुल किसान हमारे गांव में भी है जिनका नाम है राम सहाय सिंह।
हाँ। हाँ। हाँ,
अच्छा सर, एक बात बताइए, जैसे आपको क्या क्या चीज़ का खेती करते हैं?
हम सब चीज़ का खेती करते हैं, माने सब्जी से लेकर के और धान, आपको बता दें गेहूँ, गेहूँ भी लगाए हुए हैं, हाइब्रिड गेहूँ लगाए हुए हैं पोल वाला खेत में सामने, एक नंबर गेहूँ है।
जी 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 जी। अच्छा, अभी आपने आलू की खेती की है, तो आलू की खेती के बारे में हमारे किसान भाइयों को बताया कि आलू की खेती कैसे करें कि वो किसान भाई।
हाँ, आलू की खेती में सड़ा हुआ, माने खेती में खाद देने के लिए सड़ा हुआ गोबर दे दीजिए, चार कट्ठा में कम से कम एक टेलर।
जी जी जी
और उसके बाद में आलू का बीज ला करके उसको जोतवा उतवा के डाई वगैरह दे करके पाता उठवा करके आलू रोपवा दीजिए।
जी जी। पता यानी कि जो डनेर होता है, डनेर डनेर बना करके।
हाँ, डनेर होता है। हाँ, रस्सी से सीधा करके लाइनिंग में रोपिए।
जी जी
रोपने के बाद जब आलू जलम जाए तो उसको एगो एम पैंतालीस या इंडोफिल स्प्रे कर दीजिए।
जी जी जी। आजकल तो मशीन भी आ गया है आलू रोपने वाला, जिसे डनेर डनेर बनाता है और आलू रोपते जाता है।
हाँ, आ गया है। हाँ हाँ, तो वो सबसे हम लोग नहीं करते हैं, वो अच्छा नहीं होता है,
अच्छा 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 अच्छा, आपको ऐसे ही ठीक लगता है पारंपरिक तरीके से।
ऐसा ही ठीक लगता है। हाँ,
अच्छा ठीक है, जैसे मैं डनेर बना करके उस पर आलू रोपवा दिया, उसके बाद?
उसके बाद चार अंगुली का जब आलू हो जाए तो डाइथीन या एम पैंतालीस का, हाँ हाँ, चार इंची का, हाँ तीन इंची कम से कम, तो एम पैंतालीस का घोल दीजिए कि फिर उस पर कोई रिएक्शन नहीं हो ठंडा का,
जी। चार उंगली यानी इतना बड़ा लगभग आलू हो जाए, चार इंची के आसपास में, तीन चार इंच, ठीक, तीन इंची का, हाँ। अच्छा अच्छा, एम पैंतालीस का मतलब स्प्रे करवाते हैं हम, ठीक।
स्प्रे करवाते हैं।
एम पैंतालीस का स्प्रे करवाने के पीछे कारण क्या है? बचा अथी मतलब वो ठंडा से बचाव करता है।
ठंडा से बचाता है। हाँ,
जी जी। एम पैंतालीस का घोल अथी जब ती, तीन इंची का जब आलू हो जाए, यानी कितने दिन का लगभग?
ती, ऐसे तो एक सौ दस दिन में इसको कोड़ लेना है, तीन सौ तीस तीस तीन एक सौ दस रोज उखाड़ लेते हैं।
एक सौ अच्छा, एक सौ दस दिन में उखाड़ लेते हैं। लेकिन जैसे मैं जो स्प्रे एम पैंतालीस के करते हैं कितने दिन के होने के बाद?
हफ्ता में एक बार एक बार
हफ्ता में एक बार। शुरुआती मतलब जब तीन इंच का हो जाए तब स्प्रे, उसके बाद हफ, हफ्ते हफ्ते एक एक मतलब स्प्रे देते हैं।
एगो कर दिया, उसके बाद हफ्ते हफ्ते देते रहिए। ये एगो बीमारी नहीं आएगा। देखिए हमारे में एक तो कहीं बीमारी नाम का चीज़ें नहीं है।
हाँ, काफ़ी हरियाली है इसमें, कोकरी का भी समस्या थोड़ा भी नहीं आया हुआ है।
हाँ ना, कोकड़ी भी नहीं आएगा।
वही ना, पूरा हरियाली है।
हाँ
अच्छा, एम पैंतालीस का आप डालते हैं, उसके बाद एम पैंतालीस के साथ कुछ और भी मिलाते हैं?
ना, कुछ नहीं।
एम पैंतालीस।
एम पैंतालीस
अच्छा अच्छा। और अथी इसमें यूरिया वगैरह का भी स्प्रे करवाते हैं क्या?
ना, you, यूरिया का स्प्रे कीजिएगा तो डांट बढ़ जाएगा, फल कम जाएगा,
nano urea वगैरह आया है था? अच्छा, यूरिया से मतलब ये ये पेड़ का विकास ज़्यादा हो जाएगा।
विकास ज़्यादा हो जाएगा तो फल आपका छोटा हो जाएगा।
अच्छा अच्छा, मतलब पेड़ का विकास ज़्यादा नहीं होना चाहिए।
आ, नहीं होना चाहिए, तब आलू नीचे बड़ा बड़ा होगा
अच्छा अच्छा। अच्छा, आलू में मतलब यूरिया का स्प्रे करना ही नहीं है।
ना।
अच्छा अच्छा, सिर्फ एम पैंतालीस। अच्छा, कौन कौन से वैरायटी आप लोग रोपते हैं ज़्यादातर?
और बंगाल ज्योति भी है, वो भी अच्छा होता है हम लोगों के यहाँ।
जी।
और कुपरी सेंदूरी, हाँ कुपरी सेंदूरी, गिरिराज है, ये सब आलू जो है ना बहुत बढ़िया होता है इस मट्टी पर, इलाका के मट्टी में।
बंग बंगाल ज्योति। जी। अच्छा अच्छा। जी। अच्छा अच्छा। अच्छा, मुख्य रूप से कौन कौन से मतलब आलू का जो होता है पूरे भारत में किया जाता है ज़्यादातर ज़्यादातर कौन कौन से आलू का नस्ल का खेती की?
हम्म बंगाल ज्योति है, कुफरी सेंदूरी है, कुफरी ज्योति है, कुछ कुफरी चमत्कार है, यही सब आलू का बीज वैरायटी है।
जी। जी। अच्छा अच्छा। जी जी। अच्छा, जैसा कि आप बताएं हैं कि एक सौ दस दिन में इसको उखाड़ लिया जाता है।
हाँ,
आ, दवा के बारे में आप बताएं हैं कि एम पैंतालीस देते हैं कितने कितने दिन पे?
आठ दिन पर।
आठ दिन पे।
हाँ, पानी एक बार दो बार पड़ी थी, दूसरा बार पट गया है, अब जरूरत नहीं है पानी का, अभी फागुन में कुरा जाएगा।
और इसमें पानी का क्या सिस्टम है, पानी कैसे? जी जी। अच्छा अच्छा। अच्छा, फागुन यानी कि मार्च के आसपास में इसको उखाड़ लिया जाएगा।
हाँ हाँ, दो बार
पानी दो बार लगाते हैं इसमें आप? दो बार। अच्छा, बहुत लोग चार बार पांच बार भी पानी लगाते हैं।
जरूरत पड़ने के हिसाब से। जब इसमें हाल खत्म हो जाएगा, पछे हवा चलेगा ना, तो पानी चाहिए नमी के लिए।
जी। अच्छा अच्छा। अच्छा, मतलब हाल इसमें लगेगा कि हाल नहीं है तो पानी चाहिए।
हाँ, ऐसा मौसम रहेगा तो इसमें अब जरूरी नहीं है पानी।
अच्छा, अभी काफ़ी तो कुहासा वाला मौसम है, अभी डेली कुहासा हो ही जा रहा है, ठंड का मौसम है, जनवरी का समय है अभी।
हाँ हाँ हम्म
अच्छा अच्छा। अच्छा, बताइए कि अगर कोई किसान भाई आलू की खेती करना चाहता है तो उसमें क्या लागत है, क्या मुनाफा है, उसके बारे में हमारे किसान भाई को बताइए।
लागत तो लग जाएगा वही धरिए कि पचास एक बोरा के कट्ठा बीज लगता है, जिसका दाम वही साढ़े चार सौ रुपया होगा।
जी जी। जी जी।
ग्यारह सौ रुपये कुंटल में मिलता है बीज इसका, इस बार मिला है तो साढ़े चार सौ रुपया प्लस जोताई का खर्च और थोड़ा मोड़ा खाद का खर्च, यही होगा।
जी। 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 जी जी।
माने धर लीजिए कि हज़ार बारह सौ रुपये कट्ठा खर्चा पड़ेगा।
अच्छा अच्छा। और उसके बाद इसके में मुनाफा के लगभग कितना होता है कि कैसे का, बिकता कैसे कट्ठा है, लगभग कितना कट्ठा निकल जाता है?
देखिए, अगर बाजार सही रह गया तो बहुत पैसा हो जाएगा।
जी। अच्छा अच्छा।
बीस उपजा के मामले में हमसे पूछिए तो सोलह से बीस मन के कट्ठा निकलेगा।
जी। अच्छा अच्छा, सोलह से बीस मन के कट्ठा।
हाँ,
तो सोलह से बीस मन केजी के हिसाब से कितना हो गया ये?
माने आठ कुंटल से नीचे ही होगा, आठ रही बीस, आठ कुंटल से नीचे ही में जाएगा, ऊपर ना जाएगा,
जी। मतलब आठ कुंटल के कट्ठा के हिसाब से।
कट्ठा के हिसाब से।
अच्छा, आठ कुंटल क्या रेट रहता है आमतौर पे जब आप ये?
पर साल तो बारह रुपये था, अब इस बार कई रुपये, फिर अखनिए बारह रुपये बिक रहा है, तो कोरने के समय क्या होता है ऊपर वाले के हाथ में है।
जी जी। अच्छा अच्छा, इस बार थोड़ा रेट डाउन चल रहा है।
हाँ, डाउन चल रहा है।
अच्छा, पिछले बार ठीक ठाक रेट मिल गया था।
हाँ, लेकिन हम लोगों का तो खेती है, हम लोगों का तो जो हो करना ही है।
अच्छा, रेट डाउन रहे चाहे ऊपर रहे।
हाँ, कुछ हो रहे करना है, हम छोड़ के कहाँ जाएंगे।
जी। खे खेत तो खाली छोड़ेंगे नहीं।
<laughs> नहीं।
अच्छा अच्छा, इस बार शुरू से ही डाउन चल रहा है।
हाँ, डाउन चल रहा है।
बीज कैसे खरीदे थे पर कैसे?
बीज तो ग्यारह सौ रुपये इस बार खरीदे हैं।
ग्यारह सौ रुपये खरीदे थे।
हाँ, अपना बीज रखे थे कोल्ड स्टोर में, सब सड़ा दिया।
अच्छा अच्छा। कोल्ड स्टोर में रखे हुए थे।
हाँ, तो सब सड़ा दिया, अस्सी बोरा आलू सड़ गया, कोई हिसाब नहीं, पैसा जमा करा लिया और सरल बोरा दे दिया।
सड़ गया वहाँ पे, तो उसका कोई हिसाब नहीं, वो तो खर जी।
अब क्या है, उपाय नहीं है कोई,
अच्छा अच्छा, मतलब उस पर कुछ अथी एक्शन नहीं है।
कोई कुछ नहीं।
वो तो ये तो आप लोग का नुकसान चल गया ना।
बहुत नुकसान इस बार किया है।
ओ मतलब खुद का सड़ गया तो आप खरीद के तब रोपे हुए थे।
हम्म
अच्छा अच्छा, आप कितने एकड़ में पूरा टोटल करते हैं?
खेती सब किस चीज़ मिला करके करीब बारह तेरह एकड़ ज़मीन है मेरे पास।
जी जी।
बारह तेरह एकड़ में कुछ न कुछ लगा ही रहता है।
अच्छा अच्छा, मतलब हर चीज़ का खेती करते हैं लगभग।
हाँ, हर चीज़ का, मूंग का भी करते हैं उस समय फागुन में मूंग भी बोआता है।
जी। अच्छा अच्छा, हाँ, गर्मी के समय। जी जी।
अभी खैनी का भी है, आलू का भी है, गोभी का भी है।
जी
गोभी ख़त्म हो गया, उसका फिर गोभी ये का है हाइब्रिड।
जी जी।
अब इस समय हाइब्रिड होगा, जिसका फूल दो किलो अढ़ाई किलो तीनों किलो तक होता है।
अच्छा अच्छा। अच्छा, आलू की खेती में अच्छा प्रोडक्शन लेने के लिए और कुछ टिप्स बताइए हमारे किसान भाइयों को।
अब तो कोई हमारे समझ से नहीं है, इतना ही ज़्यादा खाद दीजिएगा तो वो बच जाएगा आलू और <coughs> उपजा घट जाएगा,
जी। अच्छा, ज़्यादा खाद देंगे तो मतलब पेड़ बढ़ जाएगा, लतर जाएगा।
पेड़ बढ़ जाएगा, फल नहीं बढ़ेगा।
अच्छा अच्छा, खाद वगैरह इसमें कम से कम देना है।
हाँ, कम से कम दीजिए, गोबर जरूर दीजिए।
अच्छा, गोबर इसमें ज़रूरी है।
हाँ, ज़रूरी है, वो शुरू से लेके अंत तक रहेगा।
अच्छा अच्छा।
फिर दूसरा फसल इसको उखाड़ के मकई बो दीजिए, कुंटल के कट्ठा होगा मक्का पीला वाला, एक कुंटल से ऊपरे जाएगा।
अच्छा अच्छा। अच्छा अच्छा, मक्का का। जी जी।
तीन मन के कट्ठा पर साल हुआ था।
अच्छा अच्छा। किसान भाइयों, अगर आप लोग जानना चाहते हैं कि आलू का रोपाई मशीन से किस तरह से करें तो उसके लिए लेफ्ट वाला वीडियो देखें, नहीं तो इनकी फूल की खेती और सरसों की खेती और सारी खेती देखना चाहते हैं या फिर तंबाकू की खेती देखना चाहते हैं तो उसके लिए राइट वाला प्लेलिस्ट देखें। दोस्तों, अगर आपको यह इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी तो वीडियो को जरूर लाइक करें और हमारे चैनल Farming technology को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।